नमस्कार दोस्तों, यदि आप झारखंड के निवासी हैं और रोजगार सेवक में नौकरी पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए, ठीक है, क्योंकि रोजगार सेवक में vacancy निकाला हुआ है यहाँ पे गढ़वा में। कार्यालय जिला ग्रामीण विकास अभिकरण गढ़वा, जो महात्मा गांधी नरेगा कोषांग के अंतर्गत विज्ञापन को निकाला गया है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे पॉइंट एक में आप देख पा रहे हैं, ग्रामीण विकास विभाग झारखंड सरकार के संकल्प संख्या सैंतालीस उनतीस के आलोक में, ठीक है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी के अधिनियम ग्राम रोजगार सेवक के रिक्त पदों पर पूर्णतया संविदा के आधार पर यहाँ पे नियुक्ति होगी, ठीक है। जिसमें सीटों की यदि हम संख्या बात करें तो टोटल 22 सीट है, पूरे गढ़वा जिला में 22 सीट है और ये इसमें नौकरी पाना बहुत ही आसान होता है। तो आपको हम बता दें कि इसको कैसे आप फॉर्म भरिएगा, कितना इसका लास्ट डेट रखा गया है, एप्लीकेशन फ़ी वगैरह क्या है, कैसे फॉर्म को भरना है। इस वीडियो को यदि आप अंत तक देखिएगा तो ये सारा कन्फ्यूजन आपका दूर हो जाएगा, ठीक है। वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। तो चलिए हम आगे बताते हैं। तीन नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है, ग्राम रोजगार सेवक के पद हेतु अभ्यर्थियों की मेधा सूची तैयार करने के लिए आवश्यक योग्यताधारी व्यक्तियों का जो है आवेदन पत्र आमंत्रित किया जाता है, ठीक है। तो अगला पॉइंट आता है शैक्षणिक योग्यता के बारे में कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो देखिए पॉइंट एक में लिखा हुआ है अनिवार्य योग्यता क्या होना चाहिए, कम से कम इंटरमीडिएट होना चाहिए, ठीक है। अगर यदि आपने इंटरमीडिएट नहीं किया है और आपने मैट्रिक पास किया है और मैट्रिक पास करने के पश्चात यदि आपने आईटीआई किया हुआ है, ठीक है, ठीक है, यदि आपने आईटीआई किया हुआ है तो इस इस स्थिति में आईटीआई के प्राप्तांक जो प्रतिशत होगा उसको इंटरमीडिएट के बराबर माना जाएगा। दोस्तों आज तक यही देखा गया है कि जिनका जिनका आईटीआई के साथ साथ यदि उच्चतर शिक्षा है तो उनका सिलेक्शन ज़रूर हुआ है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सिर्फ ये मेरिट लिस्ट के आधार पर रोजगार सेवक का नियुक्ति होता है, ठीक है। तो आप समझ गए, मैट्रिक है और आईटीआई है, या फिर यदि आपके पास ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिए। उसके अलावे अतिरिक्त योग्यता के रूप में यहाँ पे मांगा गया है किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक, ठीक है, या फिर सामान्य स्नातक, बीसीए और या फिर पीजी या फिर पीजीडीसीए, पीजीडीबीए, ये सारी यदि योग्यता आपके पास है तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिए, आपका इसमें होने का संभावना ज़्यादा बनता है। तीन नंबर में दिया गया है अभ्यर्थियों की योग्यता स्कोर का निर्धारण इंटरमीडिएट स्नातक तथा स्नातकोत्तर योग्यताओं के कुल औसत प्रतिशत प्राप्तांक के आधार पर किया जाएगा। यानी कि मैट्रिक से लेकर के जितना आप हायर एजुकेशन का मार्कशीट लगाते हैं उसके आधार पर आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा, ठीक है।
आगे लिखता है, सभी शैक्षणिक योग्यताएं जिसकी सरकारी मान्यता प्राप्त हो ही मान्य होगी, यानी कि जो सरकारी संस्था से आपने किए हैं तो ही उसमें मान्य होगा। अब हम अगला बात करते हैं आयु सीमा के बारे में, किसके लिए कितना उम्र रखा गया है। तो यदि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पे अनारक्षित के लिए 35 वर्ष रखा गया है, दिव्यांग व्यक्ति के लिए 45 वर्ष रखा गया है। यदि आप बी सी वन या फिर बी सी टू में आते हैं तो आपको सैंतीस वर्ष कम से कम और सैंतालीस वर्ष दिव्यांग व्यक्ति के लिए। अगर यदि आप महिला हैं, general, O B C, B C one या फिर ओ बी सी टू, तो महिला के लिए कम से कम अड़तीस, दिव्यांग के लिए अड़तालीस। एस टी एस सी की कोई भी पुरुष या फिर महिला है तो अधिकतम यहाँ पे चालीस रखा गया है और अधिकतम इसमें पचास रखा गया है। उसके बाद बोलता है कि कम से कम ये छठा नंबर में कि राष्ट्रीयता जो है भारत का नागरिक हो, यानी कि आप कहीं से भी हैं, अदर डिस्ट्रिक्ट से भी हैं या फिर अदर स्टेट से हैं, तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिए। आरक्षण के बारे में बताया गया है कि आरक्षण आपको राज्य सरकार के द्वारा जैसा मिलते आ रहा है वैसा ही मिलेगा। सैलरी इसमें मिलेगा पचहत्तर सौ रुपये प्रत्येक महीना मानदेय, ठीक है। उसके बाद नौ नंबर में यहाँ पे देखिए, नौ नंबर में यहाँ पे ये कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति जो ग्राम रोजगार सेवक पद पर यदि दूसरे जिला में आवेदन आपने किया है तो आपको यह शपथ पत्र, यानी कि पहले किसी जिला से दूसरे जिला से यदि आपने रोजगार सेवक का फार्म भरा है तो आप दूसरा जिला से फार्म भरने के लिए एलिजिबल नहीं है। उसी चीज़ के बारे में लिखता है यहाँ पे, आप थोड़ा डिटेल में समझ लीजिए, ठीक है। आवेदन दिया जा सकेगा, अभ्यर्थी के द्वारा किसी एक जिला में ही आवेदन दिया जा सकेगा तथा आवेदन देने के साथ शपथ पत्र देना अनिवार्य होगा, यानी कि एक डिक्लेरेशन फार्म, ठीक है। शपथ पत्र आप देना इसमें अनिवार्य होगा कि आप जिला किसी अन्य जिला के अन्य जिला में पद विशेष हेतु आवेदन समर्पित नहीं किया गया है, कि आपने किसी दूसरे जिला में ये फार्म फिर नहीं भरे हैं ग्राम रोजगार सेवक का, आप सिर्फ गढ़वा से ही भर रहे हैं, ठीक है। और अगर यदि ये गलत पकड़ाता है तो उसके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। दस नंबर में कहता है कि इस पद पर नियुक्ति पूर्णतया संविदा के आधार पर ही होगी, ठीक है। ये पूरा एग्रीमेंट बेसिस पर ही लिया जा रहा है। अगला लिखता है ग्यारह नंबर में कि प्रारंभिक चरण में ऐसी नियुक्ति एक वर्ष के लिए की जाएगी और यदि एक वर्ष पूरा हो जाएगा, आपका कार्यकाल ठीक रहा, सब कुछ ठीक रहा, संतोषप्रद रहा, तो आपका कार्यकाल क्या है, पुनः संविदा के आधार पर नियुक्ति का नवीकरण किया जा सकेगा। तत्पश्चात राज्य सरकार के द्वारा समय समय पर किए गए निर्णय के अनुरूप उनके सेवाओं की आवश्यकता बनी रहेगी। तो नियुक्ति समिति द्वारा कार्य की समीक्षा के उपरांत उपयुक्त पाए जाने पर वार्षिक रूप से ऐसी नियुक्ति का नवीकरण किया जा सकेगा, ठीक है। यानी कि स्टार्टिंग में आपका सिर्फ एक साल के लिए हो रहा है, हालांकि होने के बाद कभी आदमी हटता नहीं है।
बारह नंबर में लिखता है कि पदस्थापन गढ़वा जिला के किसी प्रखंड एवं किसी ग्राम पंचायत में नियुक्ति पदाधिकारी द्वारा किया जा किया जाएगा तथा उनका पदस्थापन संबंधी निर्णय बाध्यकारी होगा। यानी कि गढ़वा जिला के किसी भी प्रखंड में या फिर किसी भी गांव में आपको पोस्टिंग दिया जा सकेगा, तो वो आपका आ, मतलब उसमें काम करना पड़ेगा, उसमें चेंजेस की कोई संभावना नहीं है, वो लास्ट है, ठीक है। तेरह नंबर देख लीजिए। चौदह नंबर में बोल रहा है प्रशिक्षण के बारे में। ग्राम रोजगार सेवक के पद पर चयनित अभ्यर्थियों के लिए प्रशिक्षण प्राप्त करना तथा प्रशिक्षण के अंत में यदि कोई परीक्षा आयोजित की जाती है तो उसमें उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। यदि परीक्षण दिया जाएगा, ठीक है, प्रशिक्षण दिया जाएगा तो उसमें शामिल होना पड़ेगा। यदि कोई परीक्षा होता है तो उसमें उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। उत्तीर्णता का मापदंड राज्य सरकार या नियुक्ति नियंत्री पदाधिकारी द्वारा पृथक आदेश से निर्धारित रूप से नियुक्त समझा समझा जाएगा एवं सक्षम पदाधिकारी द्वारा उनकी पदस्थापना की जाएगी, ठीक है। तो ये समझ गए, कहीं मान के चलिए यदि कुछ होता है तो उसमें आपको शामिल होना है और उसमें पास भी होना है। पंद्रह नंबर में लिखता है कि ग्राम रोजगार सेवक के पद का पद पर चयन योग्यता के आधार पर तैयार प्रारंभिक मेधा सूची से ही की जाएगी। यानी कि जैसे स्टार्टिंग में हमने आपको बताया था कि ये मेरिट लिस्ट पर ही बनता है, तो मेरिट लिस्ट में यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। सोलह नंबर में लिखता है आवेदन पत्र के साथ सभी प्रकार के शैक्षणिक प्रमाण पत्रों, यानी कि जो भी आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, आवेदन पत्र जब आप भरिएगा उसके साथ उसको संलग्न करना पड़ेगा, ठीक है। प्रमाण पत्रों या फिर अथवा फिर अंक पत्रों, यानी कि जो आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो मिला है उसका जेरॉक्स और जो आपका मार्कशीट है उसका जेरॉक्स सब अभिप्रमाणित, यानी कि सेल्फ अटेस्टेड, जो भी आपका मार्कशीट वगैरह होगा उसके ऊपर आपको साइन भी करना है, ठीक है। छाया प्रति तथा शपथ पत्र की मूल प्रति, यानी कि जो आप एफिडेविट कराते हैं कचहरी वगैरह से जो कराइएगा कि हम दूसरा जिला में फार्म नहीं भरेंगे, सिर्फ गढ़वा जिला से भर रहे हैं, उसका जो ओरिजिनल छाया पत्र पत्र आपको मिलेगा, मूल पत्र जो मिलेगा उसको संलग्न करना अनिवार्य होगा। सत्रह नंबर में लिखता है कि जिला में उपलब्ध रिक्ति के विरुद्ध नियुक्ति हेतु प्रारंभिक मेधा सूची के अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र का सत्यापन इत्यादि नियुक्ति के लिए गठित जिला स्तरीय समिति के द्वारा ही किया जाएगा। अब हम आते हैं कि आप इस फॉर्म को कब से कब तक भर सकते हैं, ठीक है। तो ये फार्म जो है आवेदन पत्र दिनांक तीस दस दो हज़ार इक्कीस के अपराह्न पाँच बजे तक उप विकास आयुक्त सह जिला कार्यक्रम समन्वयक, ये ऑफिस का नाम सुन लीजिए, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, उप विकास आयुक्त सह जिला कार्यक्रम समन्वयक गढ़वा विकास भवन भूतल, यानी कि नीचे वाला जो ग्राउंड फ्लोर जो होता है उसके ऊपर, समाहरणालय परिसर गढ़वा के पते पर सभी प्रकार के शैक्षणिक प्रमाण पत्रों की सब अभिप्रमाणित प्रति संलग्न करते हुए निबंधित डाक यानी कि स्पीड पोस्ट के माध्यम से अथवा बंद लिफाफा में हाथों हाथ प्राप्त किया जा सकेगा। तो ये फार्म भैया ऑनलाइन नहीं है, ये फार्म है ऑफलाइन। तो आपको ये जो हम ऑफिस बताएं वहाँ पे जाके जमा कर दीजिए, या फिर उस पते पर आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से यदि दूर में है तो आप भेज दीजिए। और ये आपको कब तक भेजना है, तीस अक्टूबर 2021 के पाँच बजे से पहले वहाँ तक पहुँच जाना चाहिए, ठीक है। तो भैया ये था आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज, कहाँ भरना है, कब भरना है, कितना सीट है, सारा डिटेल, गढ़वा जिला का vacancy. वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। धन्यवाद।